Good morning everyone. चलो बच्चे आपके कैपिटल गेन चैप्टर के लास्ट टॉपिक पे आते हैं बेटा, और वो है tax rates on capital gains. ठीक है, तो कैपिटल गेन पे टैक्स के रेट्स क्या होंगे, शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन पे क्या रेट्स होंगे, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन के क्या रेट्स होंगे, वो हम इस लेक्चर में पूरा बेटा डिस्कशन करेंगे। मेरे साथ हेडिंग सब लिखोगे, very very important, tax rates on capital gains. बेटा कैपिटल गेन हमारे दो तरह के हैं, दो तरह के हैं। एक तो है बच्चे आपका शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन और दूसरा है आपका लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन। तो दोनों का केस अलग-अलग देखेंगे बेटा, शॉर्ट टर्म का और लॉन्ग टर्म का। ठीक है, अब बेटा शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन में ना हम दो केसेस देखेंगे, दो केसेस। पहला है transfer of listed equity shares and units of equity oriented fund, और यहां पर लिखना other short term capital assets, other short term capital assets. ये लिख लो बेटा, कॉपी कर लो, फिर आपको समझाना शुरू करता हूं। फिलहाल बेटा सिंपल है बेटा, सुनो सुनो, आपको बच्चे शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन हुआ है किसके ट्रांसफर पे? लिस्टेड इक्विटी शेयर्स के ट्रांसफर पे शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन हुआ है या फिर units of equity oriented fund के ट्रांसफर पे आपको शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन हुआ है। बेटा अगर लिस्टेड इक्विटी शेयर्स के ट्रांसफर पे या units of equity oriented fund के ट्रांसफर पे अगर शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन होता है तो बेटा उस शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन पे फ्लैट, फ्लैट 15% का टैक्स लगता है बेटा, फ्लैट 15% का टैक्स।
अंडर सेक्शन 111 ए। फ्लैट 15% है बेटा अंडर सेक्शन 111 ए। जितने रुपए का शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन होगा उस पे 15% कर देना सीधे सीधे। 1 लाख रुपए का शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन है उस पे 15%, 15,000 का टैक्स आ जाएगा बेटा। ये किसका हो गया? अगर ट्रांसफर हुआ है लिस्टेड इक्विटी शेयर्स का या units of equity oriented fund का। What about other short term capital assets? इनके अलावा, इनके अलावा, ठीक है, अगर किसी और शॉर्ट टर्म कैपिटल असेट के ट्रांसफर पे आपको शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन हुआ है तो टैक्स कितना लगेगा बेटा? बच्चे नॉर्मल स्लैब रेट के हिसाब से ही होगा, फ्लैट रेट ऑफ टैक्स नहीं है, नॉर्मल स्लैब रेट के हिसाब से ही होगा। सर क्या मतलब हुआ नॉर्मल स्लैब रेट का? बेटा आपने पढ़ा तो था सबसे चैप-, फर्स्ट चैप्टर इंट्रोडक्शन का, नॉर्मल स्लैब रेट क्या था? 2.5 लाख रुपए तक नील, 2.5 लाख से 5 लाख 5%, 5 लाख से 10 लाख 20%, मोर देन 10 लाख थी 30%। तो नॉर्मल स्लैब रेट लगेगा बेटा, जो भी नॉर्मल स्लैब होगा वो लगेगा। ये बात हो गई बेटा शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन की। तो याद रखना, अगर आपने लिस्टेड इक्विटी शेयर्स ट्रांसफर करे हैं या units of equity oriented fund transfer करे हैं और ट्रांसफर करने पे शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन हुआ है तो फ्लैट 15% का टैक्स लगेगा अंडर सेक्शन 111 ए। अगर आपने कोई और short term capital asset transfer किया है जिसके ट्रांसफर पे शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन हुआ है तो नॉर्मल स्लैब रेट लगेगा, फ्लैट रेट नहीं लगेगा, स्लैब रेट लगेगा। पॉइंट आया है समझ? कॉपी कर लो बेटे। ये हो गया शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन का। अब बात करते हैं लॉन्ग टर्म की, ध्यान से देखना बेटा सबने। चलो बेटा, लॉन्ग टर्म में ना मैं आपको 3 केसेस कराऊँगा। मैं 2 मिनट एक बात आपको और बता दूँ, एक बात और बता दूँ, वैसे मतलब है सिंपल, एक रीडिंग मार ले बेटे, देखो एक रीडिंग मार लेते हैं। सेक्शन 111 ए कब अप्लाई करेगा? अगर आपको शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन हुआ है on transfer of listed equity shares and units of equity oriented fund, तो फ्लैट रेट ऑफ टैक्स है 15% बेटा। लेकिन एक शर्त है, क्या?
Security transaction tax must be paid on such sale. Sale पे आपने क्या पे करा हो? सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन टैक्स, तभी बेटा 15% लगेगा, नहीं तो नहीं, नहीं तो फिर सेकंड वाले केस में आ जाएगा। तो शर्त क्या है? Securities transaction tax must be paid on such sale. तो बेटा इसमें एक शर्त है, शर्त क्या है? प्रोवाइडेड आपने सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन टैक्स पे किया हो, security transaction tax must be paid on such transfer. Transfer पे बेटा आपने एसटीटी पे किया हो, ये शर्त है, ठीक है, क्लियर हुआ? और रही बात transfer of other short term capital asset, normal slab rate लगेगा बेटा 2.5 लाख रुपए वाला। 2.5 लाख रुपए वाला कब लगता है बेटा? अगर एज 60 से कम है। अगर एज 60 या उससे ज्यादा है बट लेस देन 80 तो स्लैब रेट 3 लाख वाला चलता है। 3 लाख तक नील, 3 लाख से 5 लाख 5%, 5 से 10 20%, मोर देन 10 30%। अच्छा, अगर एज 80 या उससे ज्यादा है तो 5 लाख वाला स्लैब लगता है। 0 टू 5 लाख nil, 5 lakh to 10 lakh 20%, more than 10 lakh 30%। तो जो भी नॉर्मल स्लैब रेट होगा वही लगेगा, ठीक है। ये बात हो गई शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन की। अब हम बात करेंगे लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन की। बेटा तीन तरह के लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन की मैं बात करूंगा, तीन तरह के। एक है transfer of listed equity shares and units of, short में लिख दूं, इक्विटी ओरिएंटेड फंड, आप लोग पूरा लिख लेना, सेक्शन 112A, सेक्शन 112A। बेटा एक बात याद रखना, अगर लिस्टेड इक्विटी शेयर्स या units of equity oriented fund के ट्रांसफर पे अगर शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन आ रहा है, it is covered under section 111A। But listed equity shares या units of equity oriented fund के ट्रांसफर पे अगर लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन आ रहा है तो it is covered under section 112A, याद रखना ये, ठीक है। फिर दूसरा क्या है? दूसरा है Transfer of listed securities other than, other than those covered under section 112A and zero coupon bonds, and zero coupon bonds, ठीक है। और तीसरा है, ये है सेक्शन आपका 112, ये सेक्शन है 112। और तीसरा है transfer of other long term capital assets, section 112, ठीक है। कॉपी कर लो, फिर मैं आपको समझाना शुरू करता हूं। ध्यान से सुनना बेटा, करें, समझे, इंपॉर्टेंट है बेटा, ध्यान से। चलो बेटा आप सुनो, सुनो बेटा, ये जो सेक्शन है ना 112A, ये मैं आपको बेटा बाद में करवाता हूं, ठीक है, इसके थोड़ा डिटेल डिस्कशन है, बाद में करता हूं। पहले मैं बात कर लेता हूं आपसे सेक्शन 112 की, ये क्या कहता है, ध्यान से देखना है बेटा। बेटा 112 अट्रैक्ट कब होगा? जब आपने ट्रांसफर किया है लिस्टेड सिक्योरिटीज का। अब आप कहोगे सर लिस्टेड सिक्योरिटीज तो 112A में भी कवर हुई थी, ये दोबारा से आ गई। हाँ बेटा, लेकिन उसमें उन्होंने आगे लिख दिया है other than those covered under section 112A, मतलब जो सिक्योरिटीज, जो लिस्टेड सिक्योरिटीज 112A में कवर हो गई ना, वेल एंड गुड, जो कवर नहीं हुई वो बेटा कवर हो जाएँगी 112 में। जैसे मुझे बताओ 112A में लिस्टेड इक्विटी शेयर्स कवर हो गए बेटा, तो याद रखना अगर लिस्टेड इक्विटी शेयर्स के ट्रांसफर पे एलटीसीजी होता है तो 112A अप्लाई करेगा। हां, लिस्टेड इक्विटी शेयर्स के अलावा, लिस्टेड इक्विटी शेयर्स के अलावा अगर आपने ट्रांसफर किसी और लिस्टेड सिक्योरिटी का कराना, से लिस्टेड डिबेंचर्स या लिस्टेड बॉन्ड्स या लिस्टेड यूनिट्स, ठीक है, तो याद रखना 112 अट्रैक्ट करेगा। तो मैं यहां पर लिख देता हूं कौन-कौन सी सिक्योरिटीज को हम कवर कर रहे हैं। यहां पर जैसे लिस्टेड डिबेंचर्स कवर हो गए, जैसे लिस्टेड बॉन्ड्स कवर हो गए, लिस्टेड यूनिट्स कवर हो गए, ठीक है। तो जो 112 ए में कवर हो गई listed security, well and good. जैसे लिस्टेड इक्विटी शेयर्स कवर हो गए, listed units of equity oriented fund cover हो गए, ठीक है। अब याद रखना, जो, जो 112 ए में कवर नहीं हो पाई वो कहां पर कवर हो जाएंगी? 112 में कवर हो जाएगी। जैसे, जैसे बेटा लिस्टेड डिबेंचर्स कवर्ड नहीं थे 112 ए में, तो वो 112 में कवर्ड है। लिस्टेड बॉन्ड्स कवर्ड नहीं थे 112 ए में, वो कवर्ड है, ठीक है बेटा। इनफैक्ट मैं आपको यूनिट्स के लिए एक बात बताऊं, मेरी एक बात सुनना बेटा, मुझे बताओ ये ना जो सेक्शन 112 है ना, इसमें उन्होंने एक बात कही है, मैं यहां पर लिख देता हूं बेटा, दो minute. Other than those covered under section 112A and units. बेटा यूनिट्स कोई भी हो, यूनिट्स कोई भी हो बेटा, वो यहां पर 112 में कवर्ड नहीं है। यहां पर सारी लिस्टेड सिक्योरिटीज कवर्ड है other than those specified under section 112A, और यूनिट्स भी बेटा 112 में कवर्ड नहीं हो रहे हैं। तो 112 में बेटा दो सिक्योरिटीज कवर नहीं हो रही हैं, पहली वो जो स्पेसिफाइड है 112 ए में, और दूसरी यूनिट्स कवर्ड नहीं है, म्यूचुअल फंड के यूनिट सेक्शन 112 में कवर्ड नहीं है। और बेटा कौन सी सिक्योरिटी और कवर हो रही है? जीरो कूपन बॉन्ड्स, वो भी बेटा 112 में कवर्ड है। तो मैं यहां पर लिख देता हूं, और कौन कवर हो रहा है? जीरो कूपन बॉन्ड्स, ठीक है। तो मुझे एक बात बता दो बेटा दोबारा से, सेक्शन 112 में कौन कौन सी लिस्टेड सिक्योरिटीज कवर हुई other than those specified under section 112A? क्योंकि बेटा जो 112A में आ गई जैसे लिस्टेड इक्विटी शेयर्स, उस पे तो 112A अप्लाई करेगा। हाँ, बाकी जो लिस्टेड सिक्योरिटीज हैं other than listed equity shares वो सब 112 में कवर्ड है। इसके अलावा जीरो कूपन बॉन्ड्स 112 में कवर्ड है। यूनिट्स किसी भी तरह के, units of mutual fund, units of UTI, वो यहां पर कवर नहीं हो रहे हैं।
ठीक है। अब बेटा 112 में टैक्स रेट क्या है? तो बेटा 112 ए में ना आपको ऑप्शन दिया गया है। क्या दिया गया है आपको? ऑप्शन। सर कैसा ऑप्शन? बेटा अभी 2 मिनट में बताता हूं आपको। 112 में आपको ऑप्शन दिया गया है, ठीक है। क्या ऑप्शन? आप लोग टैक्स 10% के हिसाब से दे सकते हो या आप लोग टैक्स 20% के हिसाब से दे सकते हो, आपकी मर्जी है बेटा। बेटा बड़ा ही वियर्ड सी बात है, वो कह रहे हैं या तो टैक्स 10 के हिसाब से दो या टैक्स 20 के हिसाब से दो। तो सर इसमें कौन सी पूछने वाली बात है, हम तो 10 के हिसाब से ही देंगे। नहीं बेटा ऐसा नहीं है। इसमें क्या है, अगर आप टैक्स 10% के हिसाब से देते हो, 10% के हिसाब से, तो आप बेटा इंडेक्सेशन का बेनिफिट नहीं ले पाओगे बेटा। मतलब आप कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन को इंडेक्स नहीं करोगे। वादा करो कि आप अपनी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन का इंडेक्सेशन नहीं करोगे अगर आप टैक्स 10% के हिसाब से देते हो तो। नो बेनिफिट ऑफ इंडेक्सेशन, ठीक है। और बेटा अगर आप टैक्स 20% के हिसाब से देते हो तो आप इंडेक्सेशन का बेनिफिट ले सकते हो। Benefit of indexation can be availed, benefit of indexation can be availed. तो बेटा एक बात है ना, दो चीजें हैं, आपको दो बेनिफिट्स एक साथ नहीं मिल सकते, ठीक है। आपको दोनों में से एक बेनिफिट मिलेगा। सुनो कौन सा, या तो आप टैक्स कम रेट पे दो, ठीक है, या फिर आप इंडेक्सेशन का बेनिफिट ले लो। दोनों में से एक मिलेगा, दोनों बेनिफिट्स आप अवेल नहीं कर सकते हो। तो या तो बेटा आप, या तो आप बेटा टैक्स 10% के हिसाब से दो, ठीक है, या फिर आप इंडेक्सेशन का बेनिफिट ले लो। दोनों चीजें एक साथ नहीं हो सकती हैं। तो बेटा अगर इस क्वेश्चन को हम जब सॉल्व करेंगे ना बेटा, तो ये क्वेश्चन दो पार्ट्स में सॉल्व होगा, दो स्टेप्स में सॉल्व होगा। कौन सा? पहला स्टेप, पहला स्टेप आप कैपिटल गेन निकालोगे विदाउट इंडेक्सेशन और उस पे टैक्स निकालोगे 10% का, ठीक है। दूसरा, आप कैपिटल गेन निकालोगे विद इंडेक्सेशन और उस पे टैक्स निकालोगे 20% का। दोनों में से बेटा कौन सा वाला लोगे जो आपके लिए बेनिफिशियल है? Whichever is beneficial to assessee. ये बेटा गवर्नमेंट ने आपके हाथ में छोड़ दिया है, आपको जो भी फायदेमंद लगता है वो ले लो, लेकिन दोनों बेनिफिट नहीं मिलेंगे बेटा, दोनों में से एक मिलेगा। या तो टैक्स रेट कम दो या इंडेक्सेशन का बेनिफिट ले लो बेटा, दोनों चीजें एक साथ नहीं हो सकती। समझ आया? तो ये क्वेश्चन दो स्टेप्स में सॉल्व होगा। स्टेप वन, कैपिटल गेन निकालो विदाउट इंडेक्सेशन, उस पे 10% का टैक्स निकाल दो। दूसरा, कैपिटल गेन निकालो विद इंडेक्सेशन और उस पे टैक्स निकाल दो 20% का। दोनों में से जो भी टैक्स कम है वही असेसी के लिए क्या होगा? बेनिफिशियल होगा। तो कौन सा बेनिफिशियल होगा? Where tax liability is less, जहां पर टैक्स लायबिलिटी कम है वही बेटर है बेटा। ठीक है, कॉपी कर लो बच्चे, समझ आया है सबको? फिर मैं आपको एक रीडिंग करवाता हूं। चलो देखें, देखो बेटा, section 112, long term capital gain on transfer of listed securities other than those specified under section 112A, इसके आगे मिसिंग है एंड यूनिट्स। यूनिट्स बेटा 112 में कवर्ड नहीं है, एंड जीरो कूपन बॉन्ड्स। तो इनको ऑप्शन दिया गया है 10% का टैक्स दे दो विदाउट इंडेक्सेशन या फिर 20% का टैक्स दो with indexation, whichever is more beneficial to the assessee. और कौन सा वाला बेनिफिशियल होगा बेटा? जहां पर टैक्स लायबिलिटी कम होगी, where tax liability is less, जहां पर टैक्स लायबिलिटी कम होगी।
क्लियर हुआ बेटा सबको? पक्का? अच्छा, अब बेटा 112 के दूसरे पार्ट पे आते हैं, ये वाला, ये वाला बेटा, transfer of other long term capital assets. Other मतलब, मतलब क्या हुआ? अदर मतलब जो 112 ए में कवर नहीं हुए, जो 112 में कवर नहीं हुए, वो सब यहां पर कवर्ड है बेटा। और यहां पर बचे फ्लैट रेट है टैक्स का, फ्लैट। जैसे 111 ए में था ना 15% फ्लैट, यहां पर फ्लैट 20% है बेटा, यहां पर फ्लैट 20% है। क्लियर हुआ सबको? बस अब कौन सा रह गया है मेरा? सेक्शन 112 ए रह गया है। इंपॉर्टेंट है बेटा, ध्यान से समझना है। वैसे है सिंपल, एक दो बातें इंपॉर्टेंट करें। चलो आओ मेरे साथ हेडिंग लिखो, सेक्शन 112 ए। बेटा पहले बताओ 112 ए अट्रैक्ट कब होता है? अगर आपको लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन हुआ है on transfer of listed equity shares and units of equity oriented fund. तो अगर आपको लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन हुआ है on transfer of listed equity shares and units of equity oriented fund, तो सेक्शन 112 ए अट्रैक्ट होता है बेटा। ठीक है, अब 112 ए कहता क्या है, सुनना ध्यान से बेटा। 112 ए में ना जो टैक्स रेट है वो फ्लैट, फ्लैट है बेटा, 10%, फ्लैट 10% है। बट, बट यहां पर एक बेनिफिट और दिया गया है, क्या है? On capital gain exceeding rupees 1 lakh. ये एक नई बात है जो ऐड करी गई है बेटा, बाकियों में नहीं था ये, ये एक नई चीज है जो ऐड करी गई है। टैक्स लगेगा 10% on capital gain exceeding 1 lakh. मतलब बेटा याद रखना, अगर सेक्शन 112 ए में एलटीसीजी 1 लाख रुपए या उससे कम का एलटीसीजी होता है ना, नो टैक्स बेटा, नो टैक्स, 1 लाख रुपए तक एग्जेम्प्ट है। हां, अगर आपका एलटीसीजी 1 लाख को एक्सीड किया तो ही टैक्स लगेगा बेटा। एग्जाम्पल के तौर पे आपको एलटीसीजी हुआ अंडर सेक्शन 112 ए बेटा एक लाख बीस हजार का, ठीक है। तो याद रखना टैक्स लगेगा 10% के हिसाब से on capital gain exceeding rupees one lakh. बेटा एक लाख से ऊपर जितना है ना उसी पे 10% का टैक्स आएगा। तो कितने रुपए पे आएगा बेटा? एक लाख से ऊपर कितना है? बीस हजार, तो बीस हजार पे दस परसेंट का टैक्स आएगा, यानी कितने रुपए का टैक्स? दो हजार रुपए का। यानी सेक्शन 112 ए एक लाख रुपए की एग्जेम्पशन देता है आपको। तो अगर एक लाख बीस हजार का कैपिटल गेन हुआ है अंडर सेक्शन 112 ए, तो उसमें से एक लाख रुपए एग्जेम्प्ट है, बचे हुए बीस हजार पे दस परसेंट का टैक्स आएगा दो हजार रुपए का। तो बेटा बाकी जो कैपिटल गेन्स थे ना उसमें ये वाली बात नहीं थी, ये एक नई चीज है जो 112 ए में ही अवेलेबल है, एग्जेम्पशन। बेटा समझ आया सबको? पक्का? अभी ध्यान से सुनना, कॉपी करो पहले, यहां तक कर लो कॉपी। एक बड़ी काम की बात करनी है बेटा मुझे आपसे, सुनो, एक रीडिंग आपको करवाता हूं। ये देखो 112 ए, 112 ए अट्रैक्ट कब होगा? अगर आपको एलटीसीजी हुआ है on transfer of listed equity shares या फिर units of equity oriented fund, तो 10% का टैक्स लगेगा 112 ए में। लेकिन on capital gain exceeding 1 lakh, मतलब याद रखना जितने का कैपिटल गेन हुआ है उसमें से 1 लाख रुपए तक एग्जेम्प्ट है, बचे हुए अमाउंट पे 10% का टैक्स आएगा बेटा, बचे हुए अमाउंट पे। अभी सुनना इंपॉर्टेंट, कुछ शर्तें हैं बेटा। पहला, STT must be paid both on acquisition and transfer in case of equity shares and on transfer in case of units. बेटा उन्होंने ना शर्त कही है, शर्त क्या है, मतलब उतनी ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। उन्होंने क्या कहा है, इक्विटी शेयर्स के केस में बेटा, इक्विटी शेयर्स के केस में आपने एसटीटी पे करा हो दोनों समय पे, दोनों समय मतलब खरीदते वक्त भी एसटीटी दिया हो और बेचते समय भी एसटीटी दिया हो, तो खरीदते समय भी दिया हो एक्विजिशन पे और बेचते समय भी दिया हो इक्विटी शेयर्स के केस में। और इक्विटी ओरिएंटेड फंड के केस में आपने बेचते समय दिया हो, खरीदते समय नहीं, खरीदते समय का कुछ नहीं कहा रखा है, बेचते समय दिया हो। तो मुझे बताओ लिस्टेड इक्विटी शेयर्स के केस में एसटीटी कब दिया हो? परचेज करते समय भी और सेल करते समय भी। और इक्विटी ओरिएंटेड फंड के केस में आपने एसटीटी कब दिया हो? बेचते समय। खरीदते समय दिया है या नहीं इररेलेवेंट है, बेचते समय दिया होना चाहिए। समझ आया? लिस्टेड इक्विटी शेयर्स के केस में दोनों समय पे दिया है, खरीदते समय भी और बेचते समय भी, बट इक्विटी ओरिएंटेड फंड के केस में बेचते समय। ठीक है। फिर ये बेटा मैं आपको ना बाद में बताता हूं ये वाला पॉइंट, हाँ इंपॉर्टेंट, नो इंडेक्सेशन अलाउड। बेटा एक बात याद रखना, गवर्नमेंट ने ना 112 ए वाले सेक्शन में आपको दो बेनिफिट दे दिए हैं बेटा। कौन से दो बेनिफिट? पहली बात तो ये देखो, ये देखो बेटा, बाकी कैपिटल गेन्स पे 20% का टैक्स है, 112 ए में आपसे 20% नहीं सिर्फ 10% लिया जा रहा है, मतलब आपसे लो रेट ऑफ टैक्स लिया जा रहा है अदर कैपिटल गेन्स के मुकाबले, बहुत कम टैक्स लिया जा रहा है बेटा, 10%। एसटीसीजी पे कितना था? 15, एलटीसीजी पे सिर्फ 10% लिया जा रहा है। तो एक बेनिफिट तो ये हो गया, लो रेट ऑफ टैक्स लिया जा रहा है। दूसरा बेनिफिट बेटा, 1 लाख रुपए का कैपिटल गेन क्या है? एग्जेम्प्ट है बेटे। दो बेनिफिट दे दिए गवर्नमेंट ने आपको, एक तो लो रेट ऑफ टैक्स ले रही है गवर्नमेंट, दूसरा 1 लाख रुपए का कैपिटल गेन एग्जेम्प्ट है। तो फिर गवर्नमेंट ने कहा और कितने बेनिफिट चाहिए? दो बेनिफिट दे तो दिए, तो इंडेक्सेशन का बेनिफिट आपको नहीं मिलेगा, नो बेनिफिट ऑफ इंडेक्सेशन। आप कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन को इंडेक्स नहीं कर सकते, no benefit of indexation. Obvious सी बात है ना बेटा, और कितने बेनिफिट चाहिए? पहली बात तो गवर्नमेंट ने आपसे लो रेट ऑफ टैक्स ले रही है, दूसरी बात 1 लाख रुपए का कैपिटल गेन एग्जेम्प्ट भी रख रखा है, और कितना बेनिफिट चाहिए? इंडेक्सेशन का बेनिफिट आप क्लेम नहीं कर पाओगे, कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन को इंडेक्स नहीं कर पाओगे। समझ आई बात? अब मेरे को आपसे ना बड़ी इंपॉर्टेंट बेटा एक बात करनी है, आप समझ के देखोगे जरा, मेरी बात जरा सबने सुननी है बेटा, इंपॉर्टेंट एक डिस्कशन कर रहा हूं आपसे। ये बनाना बेटा, ये बनाना। आपको पता है बेटा, जो बजट है, जो बजट है 2018 का, कब का? 2018 का बजट कब आया था? 2018 का बजट आया था फर्स्ट फेब 80, इस दिन आया था बजट 2018 का। ठीक है, सुनना ध्यान से बेटा, ये जो बजट आया था ना 2018 में, फर्स्ट फेब 18 को जो बजट आया था, ये पता है कौन से ईयर के लिए एप्लीकेबल था? ऑब्वियस सी बात है बेटा, जो बजट फर्स्ट फेब 18 को आया है ना, वो budget applicable next financial year के लिए होगा। नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर मतलब जो आने वाला फाइनेंशियल ईयर है, मतलब ये बजट एप्लीकेबल था for financial year 18-19 and onwards, and onwards नहीं लिखता, फाइनेंशियल ईयर 18-19 के लिए ये बजट क्या था, एप्लीकेबल। पॉइंट समझ आया बेटा? और मैं आपको एक बात बताऊं बेटा, इस बजट में एक बहुत बड़ी अमेंडमेंट बेटा करी गई थी। ठीक है, मैं यहां पर पहले डेट लिख दूं, ये वाला बजट कौन से फाइनेंशियल ईयर के लिए एप्लीकेबल था? 18-19। बेटा 18-19 शुरू कब होगा? फर्स्ट अप्रैल 18 को शुरू होगा और थर्टी फर्स्ट मार्च 19 को खत्म होगा। तो ये जो बजट था ये इस वाले फाइनेंशियल ईयर के लिए एप्लीकेबल था, फॉर दिस फाइनेंशियल ईयर। बेटा आने वाले फाइनेंशियल ईयर के लिए ही तो होगा वो बजट। अब बेटा सुनना ध्यान से, आपको पता है बेटा इस बजट में ना एक बहुत बड़ी अमेंडमेंट आई थी, और अमेंडमेंट क्या थी मैं आपको बताता हूं, सुनना। आपको पता है बेटा बजट आने से पहले, बजट आने से पहले प्री बजट लिख देता हूं मैं, प्री बजट, प्री बजट। आपको पता है बेटा बजट आने से पहले सिचुएशन क्या थी? Long term capital gain on transfer of listed equity shares and units of equity oriented fund were exempt, fully exempt under section 1038. बेटा पहले क्या होता था, बजट 2018 आने से पहले अगर लिस्टेड इक्विटी शेयर्स के ट्रांसफर पे या units of equity oriented fund के ट्रांसफर पे अगर एलटीसीजी आता था तो वो पूरा का पूरा बेटा फुली फुली एग्जेम्प्ट होता था बेटा अंडर सेक्शन 1038। क्लियर हुआ? अब बेटा अमेंडमेंट क्या आई मैं आपको बताता हूं। बेटा अमेंडमेंट ये आई कि बजट 2018 ने क्या करा, बजट 2018 ने क्या करा, सेक्शन 1038 को एलिमिनेट कर दिया बेटा, खत्म कर दिया, और उसकी जगह बेटा सेक्शन 112 ए इंट्रोड्यूस कर दिया। बात समझ के देखनी है बेटा सबने, बहुत कंसेप्चुअल चल रहे हैं हम। बजट ने क्या करा, सेक्शन 1038 ऑल टुगेदर बेटा खत्म कर दिया। 1038 के खत्म होते ही लिस्टेड इक्विटी शेयर्स और units of equity oriented fund के ट्रांसफर पे अगर एलटीसीजी होगा तो वो एग्जेम्प्ट नहीं रहेगा, क्योंकि बेटा 1038 जो एग्जेम्पशन देता था वही सेक्शन उन्होंने खत्म कर दिया और उसकी जगह इंट्रोड्यूस कर दिया सेक्शन 112 ए। और अब गवर्नमेंट का कहना क्या है कि अगर अब, अब बजट के बाद अब अगर आप ट्रांसफर करते हो लिस्टेड इक्विटी शेयर्स का या units of equity oriented fund का और एलटीसीजी होता है बजट के बाद ट्रांसफर करते हो तो वो एग्जेम्प्ट नहीं होगा क्योंकि 1038 खत्म हो चुका है, वो टैक्सेबल होगा 10% के रेट पे। हां, 1 लाख रुपए की एग्जेम्पशन आपको दी है। बात समझ आई बेटा? तो गवर्नमेंट ने बेसिकली बेटा 1038 खत्म कर दिया। 1038 की खत्म होने की वजह से वो जो फुल एग्जेम्पशन आपको मिलती थी ना वो खत्म हो गई बेटा, और उन्होंने 1038 की जगह 112 ए इंट्रोड्यूस कर दिया जो कहता है कि टैक्स लगेगा 10% के हिसाब से, हाउएवर 1 लाख रुपए का कैपिटल गेन क्या होगा, एग्जेम्प्ट होगा। बात समझ आई? लेकिन बेटा, लेकिन ये सेक्शन 112 ए कौन से ईयर के लिए एप्लीकेबल था ये बताओ। मैंने आपको बताया बेटा ये बजट कौन से ईयर के लिए आया, 18-19 के लिए। तो बेटा एक कंडीशन है इस 112 ए की, अगर आपने लिस्टेड इक्विटी शेयर्स, ध्यान से सुनना जो मैं कहूंगा, अगर आपने लिस्टेड इक्विटी शेयर्स या units of equity oriented fund का ट्रांसफर किया है आफ्टर फर्स्ट अप्रैल, फर्स्ट अप्रैल 18 के बाद अगर ट्रांसफर किया है, यहां पर हुआ है बेटा ट्रांसफर, फर्स्ट अप्रैल 18 के बाद हुआ है ट्रांसफर, ठीक है, transfer of listed equity shares and units of equity oriented fund. तो अगर आपने ट्रांसफर फर्स्ट अप्रैल 18 के बाद किया है तो सेक्शन 112 ए अट्रैक्ट होगा, तो सेक्शन 112 ए अट्रैक्ट होगा। मतलब मुझे एक सिंपल सी बात बता दो बेटा, सिंपल सी बात, 112 ए कौन सी डेट के बाद अप्लाई करेगा? फर्स्ट अप्रैल 18 के बाद। तो मुझे बताओ फर्स्ट अप्रैल 18 के बाद किसकी टेरिटरी शुरू हो जाएगी? 112 ए की टेरिटरी शुरू हो जाएगी। तो मुझे बताओ फर्स्ट अप्रैल 18 तक, फर्स्ट अप्रैल 18 तक बेटा यहां तक किसकी टेरिटरी रहेगी? सेक्शन 1038 की टेरिटरी रहेगी, है ना? क्योंकि 112 ए कब से आ रहा है? फर्स्ट अप्रैल 18 से आ रहा है ना, तो 31 मार्च 18 तक तो कौन अप्लाई करेगा? सेक्शन 1038 अप्लाई करेगा। इसका मतलब ना रूल अब सिंपल हो गया, समझ आ रहा है बेटा? तो अगर आपने ट्रांसफर किया लिस्टेड इक्विटी शेयर्स का या units of equity oriented fund का up to 31 March 18, fully exempt under section 1038। But अगर आपने लिस्टेड इक्विटी शेयर्स या units of equity oriented fund का ट्रांसफर किया ऑन और आफ्टर फर्स्ट अप्रैल 18, तो बेटा एग्जेम्प्ट नहीं होगा, टैक्सेबल होगा अंडर सेक्शन 112 ए। कितना टैक्स लगेगा? 10% का ऑन कैपिटल गेन एक्सीडिंग 1 लाख। पक्का? तो बेटा एक बार दोबारा सम अप कर दो, फिर एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात बतानी है। सेक्शन 1038 की एप्लीकेबिलिटी कहां तक है? 31 मार्च 18 तक, ठीक है। तो 31 मार्च 18 तक अगर आपको एलटीसीजी हुआ है ट्रांसफर पे ऑफ लिस्टेड इक्विटी शेयर्स या units of equity oriented fund, fully exempt. But अगर आपने ट्रांसफर किया 1 अप्रैल 18 को या उसके बाद, तो याद रख लेना एग्जेम्प्ट नहीं होगा, टैक्सेबल होगा अंडर सेक्शन 112 ए। समझ आया? पक्का? अब मेरी ना एक बात सुनना बेटा, मैं एक और डायग्राम बनाऊंगा, ये थोड़ा सा कंजेस्टेड हो गया है। कर लिया कॉपी सबने? अब मेरी बात बेटा सुनना भी, गेम काम खत्म नहीं हुआ है बेटा। ये देखो, बजट कब आया था बेटा? 2018 का बजट फर्स्ट फेब 18 को। बेटा बात समझ के देखनी है सबने, एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात आपको बताने वाला हूं मैं, ठीक है। अब सुनो मेरी बात ध्यान से सुनना बेटा। ये बजट कौन से साल के लिए आया था ये भी बता दो। ये आया था फर्स्ट अप्रैल 18 से थर्टी फर्स्ट मार्च 19 के लिए। ये बजट इस फाइनेंशियल ईयर के लिए आया था, ये बजट इस फाइनेंशियल ईयर के लिए आया था, ठीक है। सुनना बेटा ध्यान से, मैं बेटा आपसे ना एक बात पूछूंगा, लॉजिकल है। मैं हूं बेटा, मैं एक इन्वेस्टर हूं, इन्वेस्टर। मैंने बेटा किसी लिस्टेड कंपनी के इक्विटी शेयर्स खरीदे थे, ठीक है। कब खरीदे थे बेटा मैंने? मैंने वो शेयर्स खरीदे थे से 2017 में समवेयर। सपोज मैंने फर्स्ट दिसंबर 17 को खरीदे थे बेटा, ठीक है। क्या खरीदे थे मैंने? Listed equity shares, purchase of listed equity shares, ठीक है। पता है बेटा कितने रुपए के खरीदे थे मैंने? मैंने दस हजार रुपए के खरीदे थे, दस हजार रुपए के लिस्टेड इक्विटी शेयर्स मैंने खरीदे थे। ये मेरी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन है, ठीक है। अब सुनना, आपको पता है बेटा मैंने ये लिस्टेड इक्विटी शेयर्स किस मंशा से खरीदे थे, मेरा इंटेंशन क्या था इन शेयर्स को खरीदने के पीछे, मैं आपको बताता हूं बेटा। बेटा मेरा इंटेंशन पता क्या था कि मैं इन शेयर्स को, मैं इन शेयर्स को कम से कम, कम से कम बोल रहा हूं बेटा, एक साल के लिए, कम से कम एक साल के लिए मैं इन शेयर्स को होल्ड करके रखूंगा, ठीक है, कम से कम बेटा, यानी कम से कम मैं एक, डेढ़, डेढ़ भी हो सकता है, दो भी हो सकता है, कम से कम मैं एक साल या डेढ़ साल या दो साल के लिए मैं होल्ड करके रखूंगा। अब सुनना बेटा, एक बात बताओ, अगर मैं इन शेयर्स को, मैं अभी की बात कर रहा हूं, मैं अपनी इंटेंशन बता रहा हूं बेटा आपको, मैंने क्या सोचा था कि मैं इन शेयर्स को कम से कम एक डेढ़ साल के लिए होल्ड करके रखूंगा। और आपको अच्छी तरह पता है बेटा, अगर आप लिस्टेड इक्विटी शेयर्स को मोर देन वन ईयर होल्ड करके रखते हो, मोर देन वन ईयर, तो ट्रांसफर पे क्या होता है? लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन, ठीक है। और बेटा उस वक्त, बेटे उस वक्त जब आपने ये शेयर्स खरीदे थे ना, long term capital gain fully exempt था अंडर सेक्शन 1038। 1038 खत्म कब हुआ? बजट में बेटा, बजट में खत्म हुआ। अब मुझे थोड़ी ना पता था कि 1038 खत्म हो जाएगा। तो बात समझो बेटा, मेरा खरीदने के पीछे इंटेंशन क्या था? मेरा इंटेंशन था कि मैं इन शेयर्स को कम से कम एक डेढ़ साल के लिए होल्ड करके रखूंगा, फिर एक डेढ़ साल के बाद बेचूंगा, बेचने पे एलटीसीजी होगा और एलटीसीजी मेरा पूरा का पूरा क्या होगा? एग्जेम्प्ट होगा। ये मैंने सोचा था, तभी मैंने ये शेयर्स क्या करे थे? परचेज। अब क्या हुआ बेटा, एक साल हो गया बेटा, मैं इन शेयर्स को गया बेचने, sale of listed equity shares, मैं बेचने गया बेटा इन शेयर्स को, पता है कब? 15 दिसंबर 18 को। तो बेटा खरीदे कब थे? 1 दिसंबर 17 को, और बेचे हैं 15 दिसंबर 18 को। तो मोर देन 12 मंथ्स हो गए बेटा। और आपने पढ़ा था अगर मोर देन 12 मंथ्स है लिस्टेड इक्विटी शेयर्स के केस में तो लॉन्ग टर्म बन जाता है, ठीक है। और पता है ये कितने के बिके बेटा? ये बिके 25,000 रुपए के। या मैं चलो थोड़ी और फिगर ले लूं, सुनो सुनो, मैं एक जीरो ऐड कर देता हूं। लो, 1 लाख के खरीदे थे बेटा, ठीक है, समझने में और इजी रहेगा। 2.5 लाख रुपए के बिके, लो, एक साल बाद बेचे 2.5 लाख रुपए के, ठीक है। अब सुनो, 1 लाख के खरीदे थे और 2.5 लाख के बेचे, ध्यान से सुनना, तो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन मोटा मोटा कितना हो गया? 1.5 लाख रुपए का लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन हो गया। मैंने कहा चलो मस्त 1.5 लाख रुपए का मुनाफा कमा लिया, एग्जेम्प्ट है, एग्जेम्प्ट है ये। मुझे पता ही नहीं था बेटा कि बजट 2018 में सेक्शन 1038 तो खत्म हो चुका है, और 18-19 में जब बेचे हैं मैंने 1038 तो अप्लाई करता ही नहीं, सेक्शन 112 ए अप्लाई करता है। तो बेटा जैसे मुझे एलटीसीजी हुआ ना 1.5 लाख रुपए का, बेटा गवर्नमेंट आ गई मेरे पास टैक्स मांगने। गवर्नमेंट ने कहा 1 लाख रुपए से ऊपर का एलटीसीजी हुआ है तेरे को, कितने रुपए ऊपर का? 50,000 रुपए ऊपर का हुआ है, निकाल इस पे 10% का टैक्स।
अंडर सेक्शन 112 ए। तो पाँच हजार रुपए का टैक्स दे दे शांति से, शांति से हमें पाँच हजार रुपए का टैक्स दे दे। बात बेटा समझ आई, क्लियर हुआ? कौन से सेक्शन में टैक्स लगा दिया बेटा? सेक्शन 112 ए के हिसाब से मेरे ऊपर क्या लगा दिया? टैक्स। तो आपको नहीं लगता बेटा ये टैक्स लेके गवर्नमेंट इस पर्सन के साथ ज्यादती कर रही है? क्यों सर? क्योंकि बेटा सोचो, उसने जब ये शेयर खरीदे थे ना, तब ये एलटीसीजी बेटा एग्जेम्प्ट होता था, फुल्ली एग्जेम्प्ट होता था। बट खरीदने के बाद, खरीदने के बाद लॉज में चेंज आ गया, 1038 खत्म हो गया और सेक्शन 112 ए इंट्रोड्यूस हो गया। तो बेटा आपको नहीं लगता इस पर्सन के साथ ज्यादती हो रही है, क्योंकि ये शेयर उसने खरीदे उस समय थे जब, जब बेटा कैपिटल गेन एलटीसीजी पूरा का पूरा एग्जेम्प्ट होता था लिस्टेड इक्विटी शेयर्स पे। पक्का? तो गवर्नमेंट ने कहा बिल्कुल ऐसे पर्सन के साथ ज्यादती हो रही है, ठीक है, तो हम उससे ना, हम उससे ये टैक्स नहीं लेंगे, हम उससे ये टैक्स नहीं लेंगे। बट, बट सुनना बात जो मैं कहूँगा, बट बेटा ऐसे पर्सन से ना टैक्स लिया जाएगा, टैक्स लिया जाएगा, बट नॉर्मल रूल अप्लाई नहीं करेगा ऐसे पर्सन पे। एक बेनिफिट बेटा, सुनना सुनना बेटा, ऐसे पर्सन को पहले बताओ मैं कौन से पर्सन की बात कर रहा हूँ बेटा, जिसने शेयर खरीदे कब हैं? बजट 2018 से पहले, मतलब फर्स्ट फेब 18 से पहले खरीदे हैं और फर्स्ट अप्रैल 18 के बाद बेचे हैं। मैं उस पर्सन की बात कर रहा हूँ। तो मैं किस पर्सन की बात कर रहा हूँ? Shares purchased prior to first Feb 18 and sold after, on और आफ्टर फर्स्ट अप्रैल 18। तो मैं उस पर्सन की बात कर रहा हूँ जिसने शेयर फर्स्ट फेब 18 से पहले खरीदे थे और फर्स्ट अप्रैल 18 के बाद बेचे हैं। बेटा बेनिफिट पता है क्या दिया गया ऐसे पर्सन को? ऐसे पर्सन को पूरा एग्जेम्प्ट, पूरा एग्जेम्प्ट नहीं करा गया उसका, उसको एक बेनिफिट दिया गया।
पता है क्या बेनिफिट बेटा? उसकी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन को, उसकी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन जो कि कितनी थी 1 लाख, उसकी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन को 1 लाख नहीं माना जाएगा। यहां पर बेनिफिट है बेटा। अब देखो कैसे, उसकी cost of acquisition will be, उसकी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन होगी, देखना बेटा, देखना यहां पर मेरे साथ, ये देखो, cost of acquisition will be higher of, higher of actual cost of acquisition और lower of fair market value as on 31st Jan 18 and full value of consideration. मैं आपको बताता हूं बेटा, ऐसे पर्सन की कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन मानी जाएगी जो भी उसकी एक्चुअल कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन थी। बेटा कितनी थी? 1 lakh, actual cost of acquisition 1 lakh, और lower of fair market value as on 31st Jan 18। बेटा ये 31st जैन 18 कौन सी डेट है बेटा? बजट से, बजट आने से जस्ट पहले की, जस्ट एक दिन पहले की फेयर मार्केट वैल्यू और full value of consideration, whichever is higher. ये लिख लो बेटा, फिर आपको करवाता हूं, which ever is higher. बेटा ये देखो, ये देखो, fair market value as on 31st Jan 18, suppose ये 1.5 लाख रुपए है, 1.5 लाख रुपए है, और फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन, बेटा फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन बताना कितने के बिके थे ये शेयर्स? 2.5 लाख रुपए के, 2.5 लाख रुपए के, ठीक है। अब बताओ इन दोनों में से बेटा लोअर कौन सा है? लोअर है बेटा फेयर मार्केट वैल्यू 1.5 लाख, तो मैं यहां आउटर कॉलम में लिख दूंगा 1.5 लाख रुपए। अब क्या करना है, दोनों में से which ever is higher. अब बताओ 1 लाख और 1.5 लाख में से हायर कौन सा है? 1.5 लाख हायर है बेटा। तो ऐसे पर्सन की कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन 1 लाख नहीं बल्कि उसकी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन 1.5 लाख मानी जाएगी, पक्का। ऑल्दो 1 लाख है बट मानी 1.5 लाख जाएगी। तो एक बेनिफिट दे दिया ना बेटा, उसकी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन को बढ़ा दिया। कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन बढ़ाएंगे तो कैपिटल गेन कम हो जाएगा, कैपिटल गेन कम होगा तो टैक्स लायबिलिटी कम आएगी बेटा।
तो उसकी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन को बढ़ा दिया। ये एक बेनिफिट गवर्नमेंट ने उन इन्वेस्टर्स को दिया है जिन्होंने equity shares, listed equity shares या units of equity oriented fund first Feb 18 से पहले खरीदे थे और बेचे हैं फर्स्ट अप्रैल 18 को या उसके बाद। तो अब बताओ बेटा उसे बेनिफिट क्या हुआ, जरा उसका टैक्स निकाल के बताओ। टैक्स अंडर सेक्शन 112 ए, पहले बताओ बेटा उसकी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या है, 1.5 लाख। इंडेक्सेशन का बेनिफिट नहीं मिलता है सेक्शन 112 ए में। बताओ फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन क्या है, 2.5 lakh minus cost of acquisition 1.5 lakh, indexation का बेनिफिट नहीं मिलेगा, तो कैपिटल गेन कितना हुआ, 1 लाख, और 112 ए में 1 लाख रुपए तक क्या है, एग्जेम्प्ट, तो उसका टैक्स कितना बन गया बेटा, निल। ये उसका टैक्स आ गया अंडर सेक्शन 112 ए, निल। वैसे बेटा कितना बनता नॉर्मल प्रोविजंस के हिसाब से, हमने ऊपर निकाला था, उसका टैक्स बन रहा था 5000, है ना, बट गवर्नमेंट ने कहा क्योंकि तुमने शेयर्स तब खरीदे थे जब सेक्शन 112 ए एग्जिस्ट नहीं करता था, तो हम तुम्हें एक बेनिफिट देंगे। क्या बेनिफिट? हम तुम्हारी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन को 1 लाख नहीं मानेंगे, बल्कि इन्फ्लेट कर देंगे तुम्हारी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन को, बढ़ा देंगे, जिससे तुम्हारा कैपिटल गेन कम हो जाएगा, टैक्स लायबिलिटी कम आएगी। कॉपी कर लो बेटे, ये आपके बेटा टैक्स रेट्स हैं, ठीक है, पूरा हमने बेटा डिटेल डिस्कशन करा है, ठीक है ना। Transfer must be made on और आफ्टर फर्स्ट अप्रैल 18, मैं आपको बता ही चुका हूं बेटा। 112 ए अप्लाई ही करता है तब जब आपने ट्रांसफर फर्स्ट अप्रैल 18 को किया हो या उसके बाद। बाकी बेटा इसमें ना अभी खत्म नहीं हुआ है, ये कुछ नोट्स हैं इंपॉर्टेंट, ये आपको नेक्स्ट लेक्चर में कराऊंगा, फिलहाल इस लेक्चर के लिए काफी है। मेरे ख्याल से बताओ पूरा केस क्लियर हुआ बेटा? ये जो पूरा कंसेप्ट था ना, इसे हम ग्रैंड फादरिंग कंसेप्ट भी कहते हैं। ग्रैंड फादरिंग कंसेप्ट, इसे हम ग्रैंड फादरिंग कंसेप्ट भी कहते हैं, ठीक है बेटा। मेरे ख्याल से बच्चे डिस्कशन सारा क्लियर हुआ है सबको, पक्का? चलो बाकी नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करते हैं, ठीक है। Till then thank you.